नमस्कार दोस्तों, मैं एस्ट्रोलॉजर सचिन स्वागत और अभिनंदन करता हूँ अपने सभी प्रिय दर्शकों का। हर व्यक्ति हर व्यक्ति रोटी खाता है, लगभग लगभग हर व्यक्ति, कुछ लोग शायद ना खाते हों। हर घर में आटा आता है और आपको पता है इसी आटे से आपका भाग्य बनता है। ये जो आटा है, अगर ये सही तरीके से आपके घर में आए, सही तरीके से आप इसका इस्तेमाल करें, तो इस आटे से आपकी किस्मत चमक सकती है, आपके अनेक दुख दर्द दूर हो सकते हैं। मैं एस्ट्रोलॉजर सचिन स्वागत और अभिनंदन करता हूं अपने सभी प्रिय दर्शकों का। आज फ्री में बैठे बैठाए मैं आपको अमीर बनाऊंगा, आपके ग्रहों को शांत करूंगा और घर में जो आप आटा खाते हैं उसी आटे से आपकी किस्मत चमक जाएगी। आटा गूंथते वक्त जब भी महिला या पुरुष जो भी आटा गूंथते हैं पानी डालकर, उसी समय से आपका भाग्य चमकना शुरू हो जाएगा। कहते हैं जैसा खाया अन्न वैसा हो गया मन। भोजन तामसिक है तो बुद्धि को भ्रष्ट करेगा, भोजन सात्विक है तो व्यक्ति को प्रसन्न करेगा, धन दौलत देगा, जीवन में धनवान बनाएगा और आप सभी के परिवार में खुशियां रहेंगी। हर घर में दो से तीन बार आटा गूंथा जाता है, सुबह नाश्ते में, फिर दोपहर के भोजन में, कई बार रात में भी। और आटा अधिकतर घर की महिलाएं ही गूंथती हैं। आप हो या कोई भी घर हो, हर एक को धन कमाने की प्रबल इच्छा होती है। उसकी ये इच्छा होती है कि घर में रहने वाला हर एक सदस्य सुखी रहे और उसके जीवन में, नौकरी में, व्यापार में, शिक्षा में, पारिवारिक जीवन में खुशियां बनी रहें। हर कोई यही चाहता है उसके पास इतना धन हो कि वो अपनी सभी जरूरतों को पूरा कर सके। गुजारे लायक धन तो सभी को चाहिए। धन दो रास्तों से आता है, पहला रास्ता है ईमानदारी का, दूसरा रास्ता है बेईमानी का, और एक और रास्ता है वो अचानक से किसी को मिल जाए। अकस्मात धन प्राप्ति भी होती है, लॉटरी निकल गई, किसी को अचानक से गड़ा हुआ धन मिल गया, कोई गलती से आपके नाम पर अपनी वसीयत लिख गया। लेकिन कई बार इंसान बहुत पैसा कमाता है लेकिन टिकता नहीं है, घर में कलह कलेश रहता है और कमा कर भी कमा कर भी घर में मंगल नहीं अमंगल रहता है। भगवान ने सभी को दिमाग दिया है, शरीर दिया है, जिसने भी दिमाग और शरीर का सही प्रयोग किया वो सफल हुआ है। भगवान के घर में देर है, अंधेर नहीं है। भगवान की नित्य सही भक्ति की जाए, सही तरीके से भगवान को पूजा जाए, भगवान जीवन में खुशियां भर देते हैं। मेहनत के साथ साथ छोटे छोटे उपाय भी करने से आपके भाग्य में बढ़ोतरी होती है। एक आम इंसान भी बड़ा इंसान बन जाता है। आपकी रसोई में जो आटा है, आज आटे का प्रयोग मैं आपको बताने जा रहा हूँ। इस उपायों को करके आप बैठे बिठाए जीवन में सुख समृद्धि धन दौलत ले आएंगे। जो रोटी आप खाते हैं वही रोटी आपके लिए अमृत बन जाएगी और वही रोटी आपको मालामाल कर देगी, आपके जीवन के कष्ट दूर कर देगी आपके घर की एक रोटी। सबसे पहला काम होता है आटा पिसवाना। तो आप सभी लोग शनिवार वाले दिन ही आटा पिसवाएं। इस हिसाब से आप आटे की क्वांटिटी रखें कि आप शनिवार को ही आटा लेकर आएं, चाहे वो गेहूं पिसवाएं जाके चक्की पर या फिर पैकेट बंद आटा लेकर आए। आटा पिसवाते वक्त आटे में थोड़े से काले चने मिला दें तो ग्रहों की समस्याएं काफी कम हो जाती है। गुरुदेव धन दौलत देने लगते हैं। तो शनि और गुरु दोनों आपको अच्छे रिजल्ट दे देंगे, क्योंकि काला चना जब तक वो चना है तब तक वो शनि है, और जैसे ही काले चने का छिलका उतरा तो वो गुरु बन जाता है, यानी चने की दाल। जब भी आटा पिसवा रहे हो तो उसमें मान लीजिए एक उदाहरण के तौर पे बता रहा हूं, ऐसा कोई नियम नहीं है, लेकिन फिर भी उदाहरण के तौर पे कि पाँच किलो आटा पिसवा रहे हैं तो उसमें 500 ग्राम काले चने और 15 से 20 पत्ते या 50 पत्ते तुलसी के डाल दें और फिर उस आटे को चक्की में पिसवा लें। तो ऐसा करने से आपका जो आटा है वो अमृत के समान हो जाएगा। और अगर उसी आटे में पिसवाते वक्त आप थोड़ा सा थोड़ा सा केसर भी डाल देते हैं तो समझ लीजिए मालामाल हो जाएंगे आप। तो आटा पिसवाते वक्त पाँच किलो आटे में आधा किलो काले चने, पचास के आसपास तुलसी के पत्र और थोड़ा सा केसर डाल दें तो आपके परिवार में धन दौलत की कमी नहीं रहेगी। माँ लक्ष्मी का आगमन सदैव आपके घर होता रहेगा और जो आटा खाएंगे उससे आपकी बुद्धि सात्विक होगी और उस सात्विक बुद्धि से आप अच्छा धन कमाएंगे और परिवार में भी खुशहाली रहेगी और घर में शुभ और मांगलिक कार्य होंगे। आपके प्रयासों में, आपकी कोशिशों में आपको सफलता मिलेगी। नौकरी से परेशान है, नौकरी में टेंशन है, बॉस से टेंशन है, तरक्की नहीं है, तो एक आटे की पेड़ी लें, ताज़ा उटा आटा, गूंधा हुआ आटा, और उसमें थोड़ी सी हल्दी मिला दें और फिर उसको ऐसे बंद करके गोल गोल पेड़ी बना लें और गाय को खिला दें। और जब गाय को खिला रहे हो तो जब गाय का जो पीठ होती है तो जैसे एक उभरा हुआ हिस्सा होता है, उसको भी ऐसे ऐसे सहलाते रहें। जब तक गाय खा रही है आप एक दो चार पेड़ी कुछ भी खिला सकते हैं। ऐसा करने से बृहस्पति देव खुश हो जाते हैं और आपके ऊपर असीम कृपा बरसती है। आपके घर में मांगलिक कार्य, शुभ कार्य होने लगते हैं, धन दौलत की कमी नहीं रहती है और मनचाही सफलता मिलती है। और आप चाहें तो हल्दी वाली रोटी भी बना सकते हैं।
अगला प्रयोग जो है, ताजी रोटी बनाएं, उस पर सरसों का तेल थोड़ा सा दो चार बूंद चुपड़ दें और काले कुत्ते को खिला दें। ऐसा करने से शनि राहु शांत हो जाते हैं और आपके परिवार में खुशहाली आ जाती है और आप कर्ज मुक्त हो जाते हैं और बढ़िया तरीके से निरोगी काया हो जाती है आपकी। किसी के ऊपर छोटा कर्जा होता है, चलिए वो जैसे तैसे उतार देता है। किसी के ऊपर बहुत बड़े बड़े कर्ज होते हैं तो उसके लिए महा उपाय है, थोड़ा सा सूखा आटा लें, उसमें सरसों का तेल थोड़ा सा मिलाएं, तो फिर थोड़ा सा पानी मिलाएं और उस आटे को गूंथ लें और फिर उसकी रोटी बना लें। रोटी में थोड़ा सा सरसों का तेल फिर से चुपड़ लें जब रोटी बन जाएगी, और थोड़ा सा एक टुकड़ा गुड़ का रख दें और कर्जदार व्यक्ति अपने सर के ऊपर से सर के ऊपर से उल्टी दिशा में सात बार घुमाकर शनि का मंत्र जाप करते हुए ओम श शनिचराय नमः का मंत्र जाप करें और बाद में इस रोटी को काले कुत्ते को खिला दे। और कुछ ही दिनों में आप देखेंगे, ये प्रयोग आपको कुछ सप्ताह करना पड़ सकता है। आप देखेंगे आपकी आमदनी के रास्ते खुल जाएंगे। आप देखेंगे जब आमदनी होगी तो आप कर्ज उतारने लायक बन जाएंगे। एक और उपाय है, थोड़ा सा आटा गूंदिए, साफ आटा गूंदिए, उसका दीपक बना लीजिए और उसमें तिल का तेल डालकर तुलसी जी के समक्ष जलाइए और ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः मंत्र का यथासंभव जाप करिए बुधवार वाले दिन, और ईश्वर से प्रार्थना करिए जो भी आपके कष्ट हैं वो दूर करे। और जब सुबह जब आप उठेंगे तो दीपक बुझ जाएगा, तो उस दीपक को कहीं आसपास में मिट्टी में खोद कर गाड़ दीजिएगा। या आपका जो गमला है ना, जो गमला जिसमें आपने घर में और गमले लगे होते हैं, मिट्टी खोद के उसको नीचे गाड़ दीजिएगा। तो ये प्रयोग करने से भी आपके घर में धन दौलत आती रहेगी, भगवान विष्णु माँ लक्ष्मी की कृपा बरसती रहेगी। आपके घर का जो आटा है, अब मान लीजिए रात में आपके घर में जितने ज़रूरत है उतना ही गूंधें, यानी कि सुबह रात का गूंधा हुआ आटा सुबह ना खाएं। ऐसा करने से भी धन दौलत की कमी रहती है, घर में कलह कलेश रहता है। तो उतना गूंदिए जितना ज़रूरत है, कम पड़ जाए फिर थोड़ा सा गूंद लीजिए, लेकिन एक साथ आटे का ढेर लगाकर मत रखिए। आजकल बहुत सारे घरों में प्रचलन है कि काम करने वाली जो महिलाएं आती हैं वो एक साथ शाम को आटा गूंद जाती हैं कि सुबह सुबह उन्हें ना गूंदना पड़े, और सुबह सुबह आएँ और फ्रिज में से निकालें और रोटी बनाना शुरू कर दें। तो ऐसा करने से दुर्भाग्य की प्राप्ति होती है। थोड़ा सा दो मिनट पहले उठ जाएं और अपने ज़रूरत का आटा गूंद लें, वो आपके लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा। आटा जो है वही आपके जीवन को चला रहा है, तो आटे की बेकदरी ना करें, आटे को पैरों में ना गिराएं, आटे को इधर उधर ना फेंकें। रोटियां जो होती है ना, बासी रोटियां, बासी रोटियां वैसे तो आप किसी जानवर को खिला सकते हैं, लेकिन बासी खिलाने से पहले उसे दो रोटी ताज़ी भी खिलाएं तो बढ़िया रहेगा। ऐसा नहीं कि रोज़ आपके घर में बस बच गई, उन रोटियों को आप जानवरों को खिला रहे हैं। माना बच जाती हैं, व्यर्थ धन का अपमान नहीं करना चाहिए, किसी को खिला देना चाहिए, लेकिन पहले ताज़ी भी खिलाएं। तो अगर चार रोटी कोई व्यक्ति खा रहा है तो दो ताज़ी दो बासी खिलाएंगे तो सम्मान बना रहेगा। ये नहीं कि सारी बासी दे आए, या फिर आप उसको खुद घर पे प्रयोग कर लें, बहुत जिस भी तरीके से आपको बनाना आता हो नए नए व्यंजन। तो आटे के प्रयोग से बहुत कुछ हो सकता है। ऐसे ही मैं अलग-अलग वीडियो बनाता रहूँगा घर की किचन के ऊपर, जो घर में किचन में आप लोग चीज़ें इस्तेमाल करते हैं, आटा हो गया, चावल हो गया, दाल हो गई, मसाले हो गए, खड़े मसाले हो गए, किस चीज़ से क्या लाभ है और क्या नुकसान है, ये मैं आपको बताऊंगा। तो आप सभी लोग चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन के बटन को दबाएं, Facebook और Instagram पर हमें फॉलो करें। हरिओम, नमस्कार।